जम्मू कश्मीर में इस साल 300 प्रतिशत बढ़ी सीमा पार से फायरिंग की घटनाएँ। इस साल अब तक जम्मू कश्मीर में भारत पाक सीमा पार से गोलीबारी की घटनाओं में 300 फीसदी से ज्यादा की बढ़ोतरी हुई है, जिसके चलते पिछले पांच सालों में बीएसएफ के जवान भी काफी मारे गए हैं। समाचार एजेंसी पीटीआई के मुताबिक अब तक इस साल बिना उकसावे के गोलीबारी की 300 से ज्यादा घटनाएं हो चुकी हैं, जिनमें सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ के पांच जवानों को अपनी जान गंवानी पड़ी, जबकि जम्मू क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर तैनात चौंतीस जवान गोलीबारी में जख्मी हो गए। यह सभी जम्मू क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर तैनात थे। सीमा पार फायरिंग की पिछले साल बिना उकसावे की गोलीबारी की कुल 111 घटनाएं सामने आई थीं, जबकि वर्ष 2016 में 204, 2015 में 350 और 2014 में 127 मामले सामने आए थे। पिछले साल गोलीबारी से सीमा सुरक्षा में लगे दो जवानों की मौत हुई थी, जबकि सात अन्य घायल हुए थे। 2016 में इसी तरह की घटनाओं में बीएसएफ के तीन जवान मारे गए थे, जबकि दस अन्य घायल हुए थे। इसी तरह 2015 में एक बीएसएफ जवान की मौत हो गई थी और पांच घायल हो गए थे तथा 2014 में बीएसएफ को दो लोगों की मौत हो गई थी और 14 घायल हो गए थे। बीएसएफ ने जवाबी कार्रवाई के लिए रुस्तम, अर्जुन और भीम नाम से तीन अभियान शुरू किए थे। अब तक नौ नागरिकों और दो जवानों सहित 11 लोगों की मौत हो गई है और 48 से ज्यादा नागरिक घायल हो गए हैं। एक अधिकारी के मुताबिक पिछले नौ दिनों से रमजान के दौरान जम्मू की अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर पिछले नौ दिनों से सीजफायर के चलते हालात कुछ शांत हैं, लेकिन पिछले दिनों पाकिस्तान की तरफ से हुई कुछ घटनाओं ने इस फैसले पर सवाल खड़े कर दिए हैं।